Corona के संकट काल में सरकार ने सभी विभागों में अपनी अखर्चित निधि वापस भेजने के निर्देश दिए थे।
लेकिन नागपुर जिला परिषद समाज कल्याण में संबंधित अधिकारी व कर्मचारियों ने उक्त जानकारी ही नहीं दी। इसका खुलासा तब हुआ जब सीईओ योगेश कुंभेजकर ने जीरो पेडेंसी को अमल में लाना शुरू किया। इससे अनेक वर्षों से प्रलंबित कई प्रकरण सामने आए और प्रकरणों को लंबित रखने के जिम्मेदार पाँच छह कर्मचारियों के खिलाफ इंक्रीमेंट रोकने की कार्रवाई सीईओ द्वारा की गई। जानकारी मिली है कि इस जांच के दौरान समाज कल्याण विभाग में अखर्चित निधि का मामला सामने आया। विभाग के सहायक लेखाधिकारी व मातहत कर्मचारी ने वित्त विभाग को अखर्चित निधि की जानकारी ही नहीं दी, जिसके चलते सरकार को उक्त निधि वापस नहीं भेजी नहीं जा सकी। जानकारी मिली है कि उक्त मामले में सीईओ ने सहायक लेखाधिकारी की वेतन वृद्धि रोकने की कार्रवाई की है। वहीं जानकारी छिपाने वाले कर्मचारी को निलंबित कर विभागीय जांच शुरू करने का प्रस्ताव सरकार के समाज कल्याण विभाग को भेजा जाएगा। सूत्रों का कहना है कि अखर्चित निधि करोड़ों में है। संबंधित कर्मचारी सरकार की अपंगशाला का है और प्रतिनियुक्ति पर लिया गया है, जिसके कारण कार्रवाई का प्रस्ताव स्टेट समाज कल्याण विभाग को भेजा जाएगा। सीईओ के इस कार्रवाई से सभी विभागों में खलबली मची हुई है।